अस्सलाम my YouTube family, उम्मीद करती हूँ सब हमेशा की तरह ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों को रिव्यू देने वाली हूँ मस्कारा का। मेरे पास जो है वो तीन मस्कारा हैं, ठीक है। मैंने जो है वो अलग अलग कंपनीज़ के जो है वो मस्कारा लिए थे, तो मैं आज आपके साथ रिव्यू शेयर करूँगी कि कौन सा मस्कारा जो है वो अच्छा है, कौन सा मस्कारा आपको जो है वो यूज़ करना चाहिए। तो आइए चलते हैं रिव्यू की तरफ। तो सबसे पहले मेरे पास जो है वो टॉप फेस का मस्कारा है। ये मैंने थोड़े टाइम पहले आपके साथ शेयर भी किया था। टॉप फेस का मस्कारा ये मैंने जो है वो बुनांजा सतरंगी की आउटलेट से लिया था, ठीक है। तो ये वाला मस्कारा जो है ये देखें, top face H D high volume long lasting mascara है ये, ठीक है। ये ब्लैक कलर में था। ये मैंने इसका अंदर से आपको ब्रश भी दिखाया था कि ये किस तरह का है। तो ये मैं यूज़ कर रही हूँ काफ़ी टाइम से, ठीक है। अब आपको जो है वो मैं इसका रिव्यू देती हूँ कि ये किस तरह का मस्कारा है और क्या हमें इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। इस मस्कारे पर आती हूँ सबसे पहले मैं। तो ये वाला मस्कारा मैंने यूज़ किया। आ, वैसे अगर हम वॉल्यूम के हवाले से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर इसका ब्रश के हवाले से हम इसकी बात करेंगे तो इसका ब्रश मुझे जो है पर्सनली बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि इसका ब्रश जो है वो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा थिक है। ये देखें, इसका ब्रश जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो थिक है, मोटा है। तो ये आपकी जो है वो ऊपर वाली लैशेस में जो है जब हम लगाते हैं तो ये जो है वो ऊपर लग जाता है, और इसके अलावा जो है ये नीचे वाले अगर हम लैश पर लगाएं तो वहाँ पे भी ये जो है वो कहीं ना कहीं लग जाता है। तो इसके लिए मैं रिकमेंड करूँगी कि ले लें तो अच्छी बात है, लेकिन ना लें क्योंकि इसका जो है वो बहुत ज़्यादा थिक है ब्रश। उसके बाद मैं आती हूँ सेकंड वाले पर। सेकंड वाला मेरे पास जो है वो बॉब का मस्कारा है। बॉब का मस्कारा, ठीक है। बॉब का मस्कारा जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये जो है वो लॉन्ग लास्टिंग भी है, और दूसरी बात ये इसका ब्रश बहुत ज़्यादा अच्छा है गाइस। मैं आप लोगों को इसका ब्रश दिखाती हूँ। ये देखें, बिल्कुल जो है वो पतला सा इसका ब्रश है, ये आप देख सकते हैं। बिल्कुल जो है वो कंफर्टेबल है ये लगाने में, और बहुत ज़्यादा इसका जो है ना बिल्कुल पतला सा ब्रश है। ये आपकी लैशेस पर बहुत आसानी से लग जाता है, और ये जो है वो आपकी ऊपर की और नीचे की लैश जो है ना वो ख़राब भी नहीं करता, और इस वॉल्यूम में भी ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो मैं इसके लिए रिकमेंड करूँगी कि यस, ये आप ले सकते हैं। उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ एक और मस्कारा ये है मेरे पास yanqina का मस्कारा। बहुत सारे लोग इसको जानते भी होंगे, बहुत सारे लोग इसको लेते भी हैं। तो ये मैं आपको मस्कारा दिखाती हूँ। ये जो है वो वो high volume mascara है, बहुत अच्छा मस्कारा है। देखें वॉल्यूम वन सेकेंड, ठीक है। मस्कारा ये water proof है और ये वाला मस्कारा जो है वो सबसे बेस्ट है। ये आप जो है वो बिला झिझक ले सकते हैं। इसका ब्रश भी बहुत अच्छा है और इसका वॉल्यूम तो ज़बरदस्त है। तो ये मैं आपको इसका वॉल्यूम और अंदर का दिखाती हूँ कि किस तरह का इसका टेक्सचर है। ये आप देखें, ये वाला मस्कारा जो है वो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। ये देखें, मैं आपको इसका ब्रश शो करा दूँ, ठीक है। ये आपको सही से नज़र आ रहा होगा, I hope. ये देखें इसके अंदर कितना ज़्यादा वॉल्यूम है। तो अगर मुझसे आप पूछें या आ, मतलब कि आप कहीं जाएं तो आप जो है वो यही वाला मस्कारा लीजिएगा, this one is best. तो अगर मुझसे पूछा जाए कि कौन सा वाला मस्कारा परचेज़ करना चाहिए तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगी कि yanqina का मस्कारा लें। ये बेहतरीन है, बहुत अच्छा है, वॉल्यूम भी बहुत अच्छा देता है और प्लस ये कि इसका ब्रश भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। बॉब का मस्कारा भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। बॉब का मस्कारा का एक इसकी क्वालिटी ये है कि इसका ब्रश जो है वो बहुत ज़्यादा थिन है। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि बॉब का मस्कारा भी आप येस ले सकते हैं और yanqina का मस्कारा भी आप ले सकते हैं। ये मैंने जो है वो ट्वेल्व हंड्रेड का लिया था। बॉब का मस्कारा जो है वो मैंने टू फिफ्टी का और ये जो है मैंने वो थ्री हंड्रेड का लिया था। लेकिन ये वाला सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन इसका कोई काम नहीं है, ये सिर्फ एक्सपेंसिव है। लेकिन बॉब का मस्कारा और मेरे पास yanqina का मस्कारा, ये दोनों बहुत ज़्यादा मैंने चीप प्राइस में लिए थे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा जो है वो लैश को थिक कर देते हैं, बहुत ज़्यादा लैश को अच्छा कर देते हैं। अगर मुझसे आप जो है वो रिव्यूज़ लें तो I will recommend these two mascaras, Bob and Yanqina. अच्छा जी, अब आप भी जो है वो मस्कारा जब भी परचेज़ करें तो ज़रूर इसका ब्रश ज़रूर चेक कर लिया करें और अंदर से इसकी थिकनेस ज़रूर चेक किया करें कि किस तरह का है। आप भी जो है जब मस्कारा ये वाला परचेज़ करें, इसको यूज़ करें तो मेरे साथ इसका ज़रूर रिव्यू शेयर कीजिएगा। मेरे पेज को subscribe करना नहीं भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद ज़रूर रखिएगा। तब तक के लिए आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।